हाय एवरीवन, तो आज डिस्कस करेंगे Salzer Electronics Limited को। जैसे इसके नाम में है इलेक्ट्रॉनिक्स, ये कंपनी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स बनाती है, लेकिन ये फैंस, ट्यूबलाइट्स, स्विचेस ऐसे प्रोडक्ट्स नहीं बनाती जो हमारे डोमेस्टिक यूज में आते हैं। ये कंपनी बनाती है बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज के लिए, जितने भी कमर्शियल यूज में आने वाले इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट्स हैं ये कंपनी वो बनाती है। और उसको डिस्कस करने के तीन बड़े रीजन है। पहला रीजन ये है कि इसकी जो आगे के एक्सपेंशन प्लान्स है वो बहुत सॉलिड है। और सॉलिड बोलने का मतलब ये नहीं है कि आप स्टॉक को मेरे कहने से खरीद लो, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए है, ठीक है। तो नंबर वन, इसके जो एक्सपेंशन प्लान्स है वो काफ़ी अच्छे हैं। दूसरी चीज़, कंपनी के जो मैनेजमेंट है वो काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक है अपने प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को लेकर के। और थर्ड, इसका वैल्यूएशन। तो हम तीनों चीज़ों को डिस्कस करेंगे कि एग्जिस्टिंग वैल्यूएशन क्या है, ये इनके एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है, यहाँ पे अच्छी ग्रोथ आने वाली है, प्लस जो एक्सपेंशन कर रहे हैं वो, वो इनकी कॉन्फ्रेंस कॉल के अंदर है। अभी का यहाँ पे चार्ट का क्या व्यू है, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। वीडियो एजुकेशन पर्पस के लिए कोई भी बाय सेल की recommendation मैं आप लोगों को नहीं दूंगा। बाय करना है, सेल करना है, अपना डिसीजन खुद लेंगे। अपने फाइनेंशियल एडवाइस से जरूर पूछेंगे तभी कोई बाय सेल करेंगे, क्योंकि ये एक स्मॉल कैप कंपनी है। स्मॉल कैप कंपनी थोड़ी वॉलेटाइल होती है, ठीक है। यहाँ पर risk reward ratio no doubt reward काफी सॉलिड मिलता है, मल्टीपल multibagger ये कंपनीज बन जाती हैं, टेन एक्स ट्वेंटी एक्स बन जाती हैं, लेकिन रिस्क होता है, तो वो आपको यहाँ पे खुद कैलिब्रेट करना पड़ेगा कि आपका रिस्क पोर्टफोलियो क्या है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको कंपनी का पोर्टफोलियो दिखाता हूँ कि इनके पास में कौन-कौन से प्रोडक्ट्स हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे सीटीज हैं, ठीक है, साइड व्यू, टॉप व्यू सब डाला हुआ है। यहाँ पे टर्मिनल सॉकेट्स हैं, ये यूज होते हैं जितनी भी इंडस्ट्रीज वगैरह में। कॉइल्स यूज होती हैं बड़ी-बड़ी हैवी पैनल्स, जैसे कि आप यहाँ ट्रांसफॉर्मर्स वगैरह देख सकते हो, एमसीबीज वगैरह लगी हुई हैं, ये सब इंडस्ट्री के लिए। Plus company wires and cables भी बनाती है, इनका अच्छा खासा रेवेन्यू है वहाँ से। और जो रोटरी स्विच गियर है वहाँ पे ये कंपनी 25% शेयर लेती है, ये मार्केट की वहाँ पे लीडर है इंडस्ट्रियल स्विच गियर के अंदर। यहाँ पे देखो आप 54% इनका जो रेवेन्यू है वहीं से आता है और मार्केट का 25% पूरा स्टेक इनके पास है। वायर्स एंड केबल्स में 39% इनके पास में रेवेन्यू है, अच्छा है काफ़ी बिल्डिंग के अंदर, और सेगमेंट में 5.9% है। तो ये इनका रेवेन्यू पोर्टफोलियो है। ये तीन कैटेगरी आप देख रहे हो, लेकिन आगे जाकर के ये कैटेगरीज बढ़ने वाली है। किन कैटेगरीज की बात कर रहा हूँ मैं? कंपनी ने अपनी कॉन्फ्रेंस कॉल में बताया, ऑफकोर्स ये चीज़ें पहले से मार्केट को पता भी हैं, वो चीज़ काफ़ी सारी चीज़ें प्राइस इन भी हो गई हैं, लेकिन अगर हम आज डिस्कशन कर रहे हैं तो आज के हिसाब से कंपनी इसमें ऐड कर रही है एक तो ईवी चार्जर्स, जैसे कि इलेक्ट्रिक व्हीकल होता है उसके अंदर जो चार्जर्स लगते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो एक कॉस्टेड ईवी चार्जर है, ठीक है, इनकी सब्सिडरी है। कंपनी ने उसके अंदर पूरी टेक्नोलॉजी बनाई है और उसके अंदर एक थोड़ा सा सेटबैक आया है, वो टेक्नोलॉजी जो है चार्जिंग जो है फेल हो गई है। लेकिन फेल होने का मतलब ये नहीं है कि चार्जर जब आप गाड़ी के अंदर लगाते हो या स्कूटी में लगाते हो, बाइक में लगाते हो तो वो चार्जिंग नहीं करता है, नहीं, चार्जर काम कर रहा है, लेकिन सिर्फ कुछ अप्रूवल्स हैं, जैसे कि यहाँ पे इंडिया के अंदर आईएसओ कम्युनिकेशन स्टैंडर्ड्स होते हैं, वैसे ही एफआईएन कम्युनिकेशन स्टैंडर्ड्स होते हैं यूरोप के अंदर, तो वो अप्रूवल पे काम चल रहा है अभी, वहाँ पे अप्रूवल इनको नहीं मिला है। जो इनके टेक्नोलॉजी पार्टनर है कंपनी उसके साथ बात कर रही है, और जैसे ही इनको वो अप्रूवल मिलेगा तो डेफिनेटली इनको वहाँ से कुछ ऑर्डर्स मिलेंगे। तो थोड़ा सा डिले चल रहा है, लेकिन हाँ कंपनी का कहना है कि आने वाले क्वार्टर्स के अंदर ऑफकोर्स ये जो कॉन्फ्रेंस कॉल है ये मई मंथ की है, हम अभी जुलाई में है, तो पॉसिबली जो नेक्स्ट कॉन्फ्रेंस कॉल होगी यहाँ पे हमें एक अच्छा अपडेट मिलेगा कि क्या अप्रूवल मिल चुका है, क्या वहाँ से ऑर्डर्स आने शुरू हो गए हैं, क्या स्टेज है। लेकिन हाँ, नेट नेट अगर कंपनी ने उस पर केपेक्स किया है, पूरी टेस्टिंग वगैरह करी है, इनके चार्जिंग फैसिलिटीज रेडी हैं प्रोडक्शन करने के लिए, तो डेफिनेटली वहाँ पे एक पॉजिटिव चीज़ हमें देखने को मिलेगी।
ठीक है, तो ये काफी अच्छा एक सेगमेंट है। साथ के साथ कंपनी का ईवी सेक्टर को लेकर के जो फोकस है वो ये है कि कंपनी अपने चार्जिंग स्टेशन सेटअप करेगी, चाहे वो यूरोप हो इंडिया हो, और उनको अगर मेंटेन करने का कॉन्ट्रैक्ट भी अगर इनको मिल जाता है, फॉर एग्जाम्पल किसी दूसरी कंपनी ने अगर अपना चार्जिंग स्टेशन सेटअप किया, मान लो रिलायंस ने किया या फिर टाटा पावर ने किया, और ये सिर्फ उसको मेंटेन करने का कॉन्ट्रैक्ट ले लें, क्योंकि अगर मान लो उसके अंदर कोई खराबी आती है, कोई उसमें स्विच गियर खराब हो जाए, कोई वायर खराब हो जाए, कोई चीज़ खराब हो जाए, क्योंकि ये सारी चीज़ें रेगुलरली चलती रहती है, मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट्स में अच्छा खासा मार्जिन होता है, अच्छा खासा पैसा बनता है। तो कंपनी की कोशिश है कि इनको वहाँ पर उस डोमेन के अंदर भी आगे बिजनेस मिले। तो ये इनका ईवी का सेगमेंट है जिसके अंदर कंपनी अच्छा फोकस कर रही है कि वो जो एफ I N approval है कम्युनिकेशन स्टैंडर्ड्स का वो इनको मिल जाए, ठीक है। प्लस ईवी थीम काफी बड़ी है पूरे वर्ल्ड के अंदर, आपको पता है इंडिया के अंदर चाहे वो टू व्हीलर्स हो फोर व्हीलर्स हो, अच्छा पिकअप हो रहा है, थोड़ा सा स्लो डाउन हो गया मार्केट, लेकिन आगे जाकर के अगर ये और बूम करेगा तो ऑफकोर्स जिस हिसाब से अभी चल रहा है वैसे भी चलता रहेगा, तो डिमांड जो है वो आगे कम नहीं होगी, उल्टा बढ़ेगी। तो ईवी की बात हो गई यहाँ पे। अब बात करते हैं कंपनी एक और सेगमेंट के अंदर एंटर हो रही है, वो है स्मार्ट मीटर्स, ठीक है। स्मार्ट मीटर क्या है, हमारी जो गवर्नमेंट है इंडिया की, उन्होंने एक कमिटमेंट लिया है कि जितने भी एग्जिस्टिंग मीटर्स हैं गवर्नमेंट उसको चेंज करेगी। हमारे जो घरों में लगते हैं, जहाँ पे भी पावर की कंजम्पशन को नापा जाता है कि कितनी यूनिट्स किस, अ, घर में कंज्यूम हुई है, किस ऑफिस में कंज्यूम हुई है, किस फैक्ट्री में कंज्यूम हुई है, तो उसके लिए स्मार्ट मीटर है। और कंपनी ने स्मार्ट मीटर देखो सक्सेसफुली डेवलप किया है स्मार्ट मीटर फैसिलिटी, और इनको बी I S certification भी मिल गया सिंगल फेज मीटर के लिए, इनको आगे सर्टिफिकेशन थ्री फेज मीटर के लिए भी इनका चल रहा है। जो मार्केट है स्मार्ट मीटर्स की ये काफ़ी बड़ी है। अभी जो टेंडरिंग चल रही थी वो 15 करोड़ स्मार्ट मीटर्स के लिए चल रही थी। Salzer इलेक्ट्रॉनिक ने जो प्लांट लगाया है वो 40 लाख यूनिट्स पूरे साल में प्रोड्यूस करने का प्लांट लगाया है। अगर 15 करोड़ में 40 लाख 5% भी नहीं होता, अगर इनको 40 लाख का ऑर्डर मिल जाता तो लगभग लगभग ये लोग 1000 करोड़ का टर्नओवर क्लॉक इन करेंगे अपनी एग्जिस्टिंग रेवेन्यू के अंदर। तो अभी इनका खुद का रेवेन्यू कितना है पूरे साल का आप देख सकते हो, मात्र 1100 करोड़ है। इसके अंदर अगर ये 100% कैपेसिटी में इनका स्मार्ट मीटर अगर चलता है, वहाँ पे इनको लाइसेंस मिल गया है स्मार्ट मीटर के अंदर, लेकिन अभी टेंडर नहीं मिला है। तो कंपनी टेंडरिंग वगैरह अप्लाई कर रही है, ठीक है, जो भी वहाँ पे इनके सर्टिफिकेशंस वगैरह है उसको अप्लाई कर रही है, और जैसे ही वो सारी चीज़ें आगे हो जाती हैं तो कंपनी को वहाँ पे ऑर्डर मिलेगा। ऑफकोर्स ये वाला साल आधा लगभग, अ, फर्स्ट क्वार्टर इनका हो गया है। जैसे ही फॉर एग्जांपल मान लो आगे अगर हमें, अ, ऑप्शन मिलता है ये जानने का, इनकी नेक्स्ट कॉन्फ्रेंस कॉल अगर कंपनी का बताती है कि जुलाई में या जून में इनका प्लांट जो है स्टार्ट हो गया है, साथ साथ इनको ऑर्डर्स भी मिल गए, क्योंकि अप्रूवल तो मिल गया, लाइसेंसेस इनको मिल गए, लेकिन प्लांट का स्टार्ट होना जरूरी है, प्लस अप एंड रनिंग होने के साथ साथ ऑर्डर मिलना जरूरी है। तो मैं कहता हूँ अगर, अ, 20-30% कैपेसिटी पे प्लांट अगर इस साल भी चलता है तो भी ठीक ठाक रेवेन्यू क्लॉक इन करेंगे ग्रोथ के अंदर। तो स्मार्ट मीटर की जो अपॉर्चुनिटी है इंडिया में काफ़ी बड़ी है, आने वाले 5 से 7 सालों तक चलने वाली है, क्योंकि इंडिया के अंदर आपको पता ही है कि नए नए घर बनने वाले आवास योजना में काफ़ी सारी अनाउंसमेंट्स हो रही हैं, प्लस जो एग्जिस्टिंग घर है वहाँ पर या एग्जिस्टिंग ऑफिसेज हैं, एग्जिस्टिंग फैक्ट्रीज हैं, वहाँ पर भी उन मीटर्स को चेंज किया जाएगा। एक मीटर की कॉस्ट 2500 से 3000 लगाई जा रही है, तो 40 लाख बनाते तो 1000 करोड़ के लगभग का ये टर्नओवर बन जाता है। यहाँ आप पढ़ सकते हो उसके बारे में, पूरा डिस्कशन चला हुआ है। नेट नेट काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी है। मार्केट के अंदर 3 बड़े प्लेयर हैं, जिसके अंदर एक है जीनस पावर, एक है एच पी एल और एक है श्नाइडर। और नए प्लेयर्स भी अगर आते हैं तो 25 करोड़, फॉर एग्जांपल 15 करोड़ अभी टेंडरिंग है, 10 करोड़ अगर बाद में होती है तो भी 25 करोड़ की मार्केट है, बहुत बड़ा मार्केट है और आगे ये मार्केट बढ़ने वाला है। तो हर किसी के लिए स्पेस है। जिस कंपनी की खुद की कैपेसिटी अगर Salzer इलेक्ट्रॉनिक की 40 लाख मीटर्स की है तो नेट नेट आप खुद अनुमान लगाओगे फोर्टी लाख फाइव परसेंट भी नहीं बनता पंद्रह करोड़ का, मतलब परसेंटेज फॉर्म में अगर इनको मार्केट का फाइव परसेंट भी मिल जाए Salzer को तो ये एक अच्छा रेवेन्यू क्लॉक इन कर लेंगे आगे जाकर के। नेट नेट ये अच्छी ग्रोथ आगे उम्मीद लगाई जा रही है कि इनको मिल सकती है। प्लस कंपनी जो रोटरी स्विचेस गेयर्स वगैरह बनाती है, रेलवे के अंदर काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, वहां पे भी ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि इनको अप्रूवल्स वगैरह मिल जाए, ठीक है। वायर्स हार्नेस से इनको अच्छा बिजनेस आ ही रहा है, प्लस वायर हार्नेस आपको पता ही है जैसे जैसे आगे ग्रोथ हो रही है, जैसे पॉलीकैब हो गया, जैसे मैंने एक और कंपनी आपके साथ शेयर करी थी पैरा केबल्स करके, या फिर के इंडस्ट्रीज है, इन सभी कंपनीज के रेवेन्यू आप देखोगे तो अच्छे आ रहे हैं। प्लस इस कंपनी का भी अगर आप रेवेन्यू देखोगे यहाँ पर तो वायर्स एंड केबल से थर्टी एट परसेंट है, जो कि वन परसेंट बढ़ा ही है लास्ट फाइनेंशियल ईयर के अंदर। तो नेट नेट ये इनके सारे वर्टिकल्स हैं जहाँ पे कंपनी ग्रोथ की आगे उम्मीद लगा रही है। एग्जिस्टिंग वर्टिकल आपके सामने है, इंडस्ट्रियल स्विच गियर, बिल्डिंग और वायर, प्लस स्मार्ट मीटर हो गया और ईवी चार्जिंग स्टेशन हो गए, या फिर ईवी चार्जिंग इक्विपमेंट हो गया जो पूरा चार्जर ही हो गया, ठीक है। और मैनेजमेंट की अगर पूरी कॉन्फ्रेंस कॉल यहाँ पढ़ते हो तो यहाँ पे जो न्यू ट्रांसफॉर्मर्स हैं, जिनकी इलेक्ट्रिक कल जो इनका डिपार्टमेंट है उसमें न्यू ट्रांसफॉर्मर्स, नए नए इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स जो हैवी इंडस्ट्री में यूज होते हैं, मैनेजमेंट उस पर भी फोकस कर रहा है ताकि इनको आगे जाकर के जो रेवेन्यू है वहां से भी पंप इन हो। तो ये पूरी इनकी ग्रोथ का आगे एक पूरा पाथवे है, मैनेजमेंट उस पर काम कर रहा है। कितना आगे जाके सक्सेसफुल होगा वो आने वाले क्वार्टर्स बताएंगे, आने वाले साल बताएंगे। लेकिन जहां तक मैंने इसको पढ़ा है मुझे लगता है कंपनी का जो मैनेजमेंट है काफी पॉजिटिव है। ऑफकोर्स पैसा वैसा खर्च कर दिया है, टेस्टिंग वेस्टिंग कर ली है, सारा कुछ है, सब कुछ मिडवे से आगे निकल चुका है, लेकिन सारी गेम बनती है ऑर्डर्स पे। तो देखते हैं आने वाले क्वार्टर्स में क्या ऑर्डर्स मिलते हैं। लेकिन अगर बात करें इनके करंट वैल्यूएशन की, तो वैल्यूएशन में आप देखोगे यहाँ पे मार्केट कैप पंद्रह सौ करोड़ की है, बहुत छोटी कंपनी है, आगे अच्छा स्कोप है ग्रो करने का। स्टॉक पी थर्टी सिक्स है, स्टॉक में एक अच्छी एक्सपेंशन मिली है। पी आप देख रहे हो यहाँ पे लगभग कहीं एक साल पहले के लगभग कहीं दो हज़ार तेईस में थर्टीन पे था, अभी ये पी लगभग थ्री टाइम्स हो गया, तो प्राइस भी आप देख रहे हो लगभग थ्री टाइम्स हो गया, तीन सौ वाला स्टॉक लगभग नौ सौ तक पहुंच गया है। तो क्या आगे ग्रोथ होगी? ऑफकोर्स छत्तीस का पी कोई बहुत ज़्यादा पी नहीं है। क्यों नहीं है मैं आपको दिखाता हूँ। आप यहाँ पे अगर एच पी एल देखोगे, नो डाउट इन कंपनीज के पास और भी प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है, तो H P L electric ninety three के पी पर ट्रेड करता है। आप अगर जीनियस पावर देखोगे यहाँ पर तो लगभग वन फोर्टी सिक्स का पी है। वहीं अगर मैं Salzer की बात करूं तो थर्टी सिक्स के पी पर, तो पी मुझे लगता है आगे जैसे ही इनके प्रमो-, अ, अप्रूवल्स वगैरह आएंगे, जैसे इनकी प्रोडक्शन शुरू होगी, इनका पी भी बढ़ता हुआ नजर आएगा, ऐसा मेरा अनुमान है। कोई गारंटी नहीं है इस चीज़ की, तो मेरे कहने से आपको खरीदना नहीं है, लेकिन समझना है, आप समझ सकते हो, अपनी खुद की बुद्धि भी लगा सकते हो। आर ओ सी डिसेंट है, बारह परसेंट, बहुत शानदार नहीं है, ठीक ठाक है। आर ओ ई टेन परसेंट है, डेट टू इक्विटी zero point six six, थोड़ी सी डेट है, वर्किंग कैपिटल की डेट है, शॉर्ट टर्म की डेट है, प्लेज परसेंटेज बाईस परसेंट है, प्रमोटर ने कुछ शेयर गिरवी रखा हुआ है, लेकिन प्रमोटर ने कुछ शेयर खरीदा भी है, वो आगे दिखाता हूँ मैं आपको। साथ के साथ आप देखोगे यहाँ पे सेल्स के नंबर्स बढ़ रहे हैं लास्ट दो सालों के अंदर। आप देखोगे एफ वाई ट्वेंटी टू और ट्वेंटी थ्री में काफी शानदार ग्रोथ थी, लगभग ट्वेंटी नाइन परसेंट। इस साल बारह परसेंट की ग्रोथ कंपनी ने करी है, और क्योंकि एक दो जो इनके प्लान थोड़े से स्लो हो गए, लेकिन हाँ आगे जाके इनका कहना है कि जो ग्रोथ यहाँ पे ये इन्होंने कॉन्फ्रेंस कॉल में बोली है वो अट्ठारह से तेईस परसेंट बोली है अपने एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो पे। नया पोर्टफोलियो जैसे ऐड होगा, चाहे वो ईवी चार्जर्स का ऐड हो, चाहे वो वंदे भारत ट्रेन के अंदर स्विच गियर्स वगैरह का हो, या फिर स्मार्ट मीटर का हो, तो वो ग्रोथ उसके ओवर एंड अबव आएगी, ठीक है। मार्जिन ग्यारह परसेंट की इन्होंने यहाँ पे गाइडेंस दे रखी है, प्रॉफिट्स आपके सामने है, डिसेंट है। बैलेंस शीट में हेल्दी रिजर्व्स है। यहाँ पे बोरिंग देखोगे तो शॉर्ट टर्म की है जो कि वर्किंग कैपिटल की है। इन्वेस्टर पोर्टफोलियो अगर आप देखोगे तो यहाँ पर थर्टी सेवन परसेंट स्टेक प्रमोटर के पास है, पहले बत्तीस परसेंट था।
प्रमोटर ने यहाँ पे आप देख सकते हो लगभग चार परसेंट के आसपास का स्टेक खरीद लिया है। जब प्रमोटर अपने स्टेक को खरीदता है तो उसका सिंपल मीनिंग ये होता है कि प्रमोटर को पता है कि कंपनी में कितना दम है, आगे जाके कंपनी का क्या पोटेंशियल है, ठीक है। तो प्रमोटर ने यहाँ से खरीदना शुरू किया था मार्च एक साल पहले से और प्रमोटर खरीदते खरीदते thirty seven point three two percent पे है, धीरे धीरे खरीदता जा रहा है। इन्होंने अपनी कॉन्फ्रेंस कॉल में खुद बोला है कि हम चालीस परसेंट तक का स्टेक अपना बढ़ाने के विचार में है। एफ आई आई बेच रहा है, ये एफ आई आई एक सिंगल एफ आई आई था, ये इन्होंने शायद इन्वेस्ट किया होगा स्टार्टिंग के अंदर, इन्होंने यहाँ बेचा है, तो कोई बड़ी बात नहीं है, ये प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं, डी I S की कन्विक्शन नहीं है, पब्लिक के पास बहुत सारा स्टेक है, लेकिन जब प्रमोटर खरीदता है तो उससे एक चीज़ समझ आती है कि प्रमोटर को कुछ तो पता है जो हमें नहीं पता है। ये मुझे थोड़ा सॉलिड लगता है प्रमोटर की बाइंग को देखते हुए। नेट नेट लॉन्ग टर्म का व्यू देखा जाए तो इनके जो वर्टिकल्स हैं आगे इंप्रूव होते हुए नजर आ रहे हैं, इनके आगे जितने भी पैरामीटर्स हैं वो सब इंप्रूव हो रहे हैं। आपने को पता ही है इंडिया के अंदर अच्छी खासी एक साइकिल चल रही है केपेक्स की, बड़ी बड़ी कंपनीज जो हैं बड़े बड़े प्लांट्स लगा रही हैं, तो बड़े बड़े प्लांट्स अगर लगेंगे, चाहे वो किसी भी कैटेगरी में हो, चाहे वो एथेनॉल कैटेगरी में हो, क्लीन एनर्जी हो, विंड पावर हो, सोलर हो, टेक्सटाइल हो, मैन्युफैक्चरिंग, ऑटोमोबाइल, कुछ भी हो, वहाँ पे wire, cable, harness, switch gear की रिक्वायरमेंट्स आएंगी। प्लस स्मार्ट मीटर गवर्नमेंट खुद कमिटमेंट करके बैठी है कि हम आगे स्मार्ट मीटर्स लगाएंगे, चेंजेस करेंगे, साथ के ही साथ ईवी ऑटोमेटिकली बूम कर रहा है। नेट नेट मैं आपको कन्विंस नहीं कर रहा हूँ स्टॉक खरीदने के लिए, लेकिन मेरा काम है आपको जो भी एक व्यू है इंडस्ट्री का वो समझाना, ठीक है। तो आपको एक डिसेंट आइडिया लग गया होगा। भाव आप देख सकते हो अच्छी खासी ग्रोथ आ चुकी है भाव में, लेकिन ये जितनी भी ग्रोथ है ये सब price to earning multiple expand हुआ है यहाँ पर। किसी को अगर पूरी कहानी ये समझ आती है, आपको खरीदना है तो मेरा अनुमान ये है कि स्टॉक अच्छा खासा चल गया है, लेकिन अगर ये यहाँ से आपको लगभग लगभग कहीं ट्वेंटी परसेंट डाउनफॉल पे अगर मिले, ठीक है, लगभग इस भाव के आसपास, लगभग आठ सौ या फिर उससे नीचे, तो मुझे लगता है आपका अगर लॉन्ग टर्म का व्यू है, आपके फाइनेंशियल एडवाइजर आपको सलाह देते हैं तो आप यहाँ खरीद सकते हो, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए खरीदना, क्योंकि इस कंपनी के प्लान्स काफ़ी लॉन्ग टर्म के हैं, सॉलिड प्लान्स हैं, लेकिन लंबे समय के हैं। एटलीस्ट तीन से पाँच साल का व्यू अगर आप बनाते हो तो जिन्होंने ऑफकोर्स पीछे खरीदा होगा उन्होंने अच्छा पैसा बनाया। अगर आप भी इसके अंदर लॉन्ग टर्म का व्यू बनाते हो तो अकॉर्डिंग टू मी थर्टी सिक्स का पी बहुत ज़्यादा नहीं है, जैसे मैं आपको बाकी के प्राइस अर्निंग मल्टीपल दिखाए। अभी हम bullrun के फेज में, तो पी आगे एक्सपेंशन होने की उम्मीद है, तो वहां से आप ठीक ठाक पैसा बना लोगे। नेट नेट प्राइस अगर थोड़ा सा आपको यहाँ सेवन एटी के भाव या उससे नीचे मिलता है तो मुझे लगता है वो एक डिसेंट वैल्यूएशन होगा, वहां से आप अपना खुद के एनालिसिस के बेसिस पे आप चाहो तो वहाँ खरीद सकते हो। और अगर आपको सपोर्ट लेवल जानने तो देखो सपोर्ट जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग वो यहाँ पे आएगा, यहाँ कहीं के लेवल पे एट फोर्टी सेवन पे, ठीक है, लेकिन स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो आएगा वो सेवन एट्टी है और उससे नीचे अगर ये आता है तो सेवन हंड्रेड का लेवल है, ठीक है। अगर सेवन एट्टी और सेवन हंड्रेड के लेवल तक अगर आपको सपोर्ट पे मिले तो मुझे लगता है वो अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है। नेट नेट यही पूरा एनालिसिस। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज इन्फॉर्मेटिव जरूर लिखें, हेल्पफुल जरूर लिखें, कोई और बेटर वर्ड है आपकी डिक्शनरी में वो हमारे साथ जरूर लिखें। मुझे काफी अप्रिसिएशन मिलता है आप लोगों के कमेंट्स पढ़ के। मैं ऐसे ही वीडियोस फ्यूचर में लाता रहूंगा। आप मेरे चैनल पर नए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप यहाँ पे पूरी प्लेलिस्ट मेरी चेक कर सकते हैं। आप अगर एक साल पुराना वीडियो भी यहाँ पे देखते हैं तो भी आपको एक अच्छा आइडिया मिलेगा उन स्टॉक्स के बारे में। अगर आपके पोर्टफोलियो में कोई स्टॉक है तो आप पूरी प्लेलिस्ट को चेक करें, अगर वो स्टॉक आपको मिलता है वीडियो जरूर देखें, आपको एक अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। आपको कोई क्वेश्चन हो वो भी जरूर लिखें, मैं आपको जरूर उस पर रिप्लाई करूंगा। कोई सुझाव हो मेरे लिए वो भी लिखें, हम जरूर उस पर काम करेंगे। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.